श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं चिराग दारूवाला और आज हम बात करेंगे कि आज का दिन यानी कि 10 दिसंबर 2023 का ये दिन आप सभी के लिए कैसा रहेगा। शुरुआत करेंगे मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा। दिन की शुरुआत में काम की गति थोड़ी धीमी रहेगी, लेकिन दोपहर के बाद काम में धीरे-धीरे तेजी आने लगेगी। आप यह समझ लीजिए कि यदि धन का आगमन रुक रुक कर आ रहा है तो आप यह समझ लीजिए कि कई स्रोतों से आप उत्साहित भी रहेंगे। आज आप बिना झिझक जोखिम भी उठा सकते हैं और आपको उसका फायदा भी जरूर से देखने को मिलेगा। पारिवारिक माहौल लगभग शांत रहेगा और किसी की जिद के आगे आपको झुकना पड़ सकता है। वृषभ राशि, गणेश जी कहते हैं कि आप आज जहां भी संभव हो लाभ की तलाश करेंगे और आपको उम्मीद से अधिक लाभ मिलेगा। कार्यक्रम में माहौल थोड़ा प्रतिस्पर्धी रहेगा, फिर भी विपरीत परिस्थितियों में भी आपके हिस्सों का लाभ आपके पास जरूर से आएगा। अगर आप नौकरी बदलने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन बहुत बहुत ही बेहतरीन है। नई अपॉर्चुनिटीज़ आपका इंतज़ार कर रही है। पैसों का लेन देन करते समय सावधान रहें। स्वास्थ्य लगभग सामान्य रहेगा, लेकिन शाम के समय आपको पेट में दर्द, आलस्य और थकान अधिक महसूस होगा। मिथुन राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज व्यावसायिक तथा आर्थिक मामलों में कल की अपेक्षा से बेहतर रहेगा। आज दिन की शुरुआत से ही आपके मन में पर्यटन और मनोरंजन का भूत छाया हुआ रहेगा। आपकी इच्छाएं पूरी करने का समय आ चुका है। आज आपको कम मेहनत और समय में व्यापार में आशाजनक लाभ मिलेगा। अगर आप यात्रा पर जाने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन बेहतरीन है। आज के दिन आप उसकी प्लानिंग भी कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। कर्क राशि, गणेश जी कहते हैं कि कर्क राशि वालों, आज भी आपको घरेलू और सामाजिक क्षेत्र में प्रतिकूल परिणाम मिल सकता है। दिन की शुरुआत से ही आपका स्वभाव काफी उग्र रहेगा। आपके परिजन भी पुरानी गलतियां गिनाकर माहौल को और अधिक अशांत बना सकते हैं। सावधान रहें, उत्तेजित ना हो, मन को शांत रखकर कार्य करेंगे तो जरूर से लाभ मिलेगा, मान सम्मान मिलेगा, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। सिंह राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन भी आपकी उम्मीदों के अनुरूप रहेगा।
आप यह समझ लीजिए कि आज के दिन अगर आप कोई भी डिसीजन ले रहे हैं, कुछ भी कार्य कर रहे हैं, तो ज़रूर से आपको लाभ देखने को मिलेगा। भागीदारी में कोई व्यवसाय करना चाहते हैं तो उसकी शुरुआत आप आज के दिन कर सकते हैं। अगर आपने कहीं पर लोन के लिए अप्लाई किया है, पैसों के लिए अप्लाई किया है, प्राइवेट सेक्टर से अप्लाई किया है, तो आपको बैंकों से लोन, प्राइवेट सेक्टर से लोन मिल सकते हैं। पैसों की तकलीफें आज के दिन दूर होंगी। कन्या राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आपको घर और व्यवसाय में संतुलन बनाने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। दिन की शुरुआत से ही कारोबार से जुड़ी परेशानियां आपके मन में रहेंगी। घर में बड़ों का सहयोग न मिलने से ज़्यादातर काम आपको खुद ही निपटाने होंगे। कार्य क्षेत्र के माहौल में अचानक बदलाव के कारण कुछ असुविधा हो सकती है, लेकिन सहकर्मियों के मदद से आप इससे उभरने में भी सफल रहेंगे। संचित धन में कमी आ सकती है। तुला राशि, गणेश जी कहते हैं कि तुला राशि वालों, आज भी आप अपने दिल की सुनेंगे और उसके अनुसार कार्य करेंगे। आप व्यवहारिक होंगे, फिर भी आप अपने में ही खोए रहेंगे। आपको किसी का हस्तक्षेप पसंद नहीं आएगा। आपके जिद्दी व्यवहार से सहकर्मी परेशान हो सकते हैं और नोकझोंक भी हो सकती है। फिर भी आज शाम के समय किसी पुराने रास्ते में से धन की प्राप्ति होगी। अगर कोई कानूनी मसला चल रहा है तो आपके फेवर में आ सकता है कोर्ट केस, या फिर उसमें समाधान भी हो सकता है। वृश्चिक राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन आशाओं से विपरीत होगा। मौसम में बदलाव के कारण दिन की शुरुआत से ही स्वास्थ्य खराब होना शुरू हो सकता है। फिर भी व्यस्तता के कारण आप जबरदस्ती काम करेंगे, जिससे दोपहर में अत्यधिक थकान आपको हो सकती है। अगर कोई भी प्रकार का निवेश करना चाहते हैं, शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं, तो आज का दिन बेहतरीन है। क्रोधित नहीं होना है, मन को शांत रखना है और ज़्यादा विचार नहीं करना है। धनु राशि, गणेश जी कहते हैं कि धनु राशि वालों, आज आपका स्वभाव पिछले कुछ दिनों से बिल्कुल विपरीत देखने को मिलेगा। आज आप आप में व्यवहारिकता अधिक देखने को दिखेगी आपको। आप यह समझ लीजिए कि भविष्य में आपको अच्छा लाभ मिलेगा, वरिष्ठ लोगों से नए-नए संबंध बनेंगे और अगर आप व्यापार को बढ़ाना चाह रहे हैं, एक्सपांशन का विचार कर रहे हैं, तो दोस्तों आज का दिन बहुत ही बेहतरीन है। स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं हो सकती है, सावधान रहें, लापरवाही ना बरतें।
मकर राशि, गणेश जी कहते हैं कि मकर राशि वालों, आज आपका दिन लंबित कार्यों को पूरा करने में बीतेगा। आप बहुत मेहनत करेंगे आज के दिन और आपको सफलता भी देखने को मिलेगी। आपको आज के दिन किसी भी चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि समय आपका है। धन का आगमन हो सकता है, अलग-अलग मार्गों से होगा और आपकी जो आर्थिक स्थिति है उसमें भी मकर राशि वालों आपको सुधार देखने को मिलेगा। धार्मिक कार्यों में रुचि कम हो सकती है, पर आपको मन को शांत रखना है और किसी की भी बातों में नहीं आना है। आज का दिन बेहतरीन रहेगा। कुंभ राशि, गणेश जी कहते हैं कुंभ राशि वालों, आज आप अपने काम पर कम ध्यान देंगे और बेकार की बातों में समय बर्बाद पसंद, समय बर्बाद करना पसंद नहीं करेंगे। दिन के पहले भाग में आप काम धंधे से जुड़ी योजनाएं तो बनाएंगे, लेकिन उन पर अमल शायद नहीं कर पाए। लापरवाही ना बरतिए। आप यह समझ लीजिए कि आज आप पैसा अच्छी तरह से खर्च करेंगे। महिलाएं जिनको काम की चिंता थी, जिनको कुछ करना था, आज के दिन आपको कुछ नया काम मिल सकता है। आपका जो माइंड है वो विकसित हो सकता है, क्रिस्टल क्लियर हो सकता है, आप यह समझ लीजिए। तो जहाँ जहाँ कंफ्यूजन था, जहाँ जहाँ आप डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, आज के दिन आप ले पाएंगे। मीन राशि, गणेश जी कहते हैं कि आज आपको अधिक लाभ की आशा नहीं रहेगी। दिन की शुरुआत से ही मौसमी बीमारियों का प्रकोप आपके काम के प्रति उत्साह को ख़त्म कर सकता है। आप यह समझ लीजिए, जहां पर भी दिल की नहीं चलती है वहां आपको दिमाग का इस्तेमाल जरूर से करना होगा। माता की खराब सेहत के कारण भागदौड़ करनी पड़ सकती है। घर में किसी की बीमारी के कारण खर्चे बढ़ेंगे। आप यह समझ लीजिए कि आज का दिन आपके जीवन में भागम दौड़ वाला रह सकता है। कुछ परेशानियां आ सकती है, पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो मनोबल है, आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो ज़बरदस्त रहेगा। यानी कि आप ज़रूर से सभी बाधाओं को पार करके अपनी मंजिल तक पहुंचने में सक्षम रहेंगे और सफल भी रहेंगे। आज का दिन दोस्तों आप सभी के लिए बेहतरीन रहेगा। श्री गणेशाय नमः।